हलो फ्रेंट्स मैं डाक्टर प्येस्ट वारी आप सभी का स्वागत हैं दोस्तों आज हम आपको इगनेसिया अमरा के कुछ गोर्टन स्टेम बताऊंगा तो चली सूर करते हैं दोस्तों इगनेसिया अमरा एक ऐसी दवाई है जो अक्सर फिमेल पेसंट को दिया आता है फिमेल पेसंट में अगर हिस्टेरिया हो गया है हिस्टेरिया कोई भी कारण से हो हिस्टेरिया का कोई भी सिंट्रम हो आपको सिंट्रम मैज करने की जरूत नहीं है हिस्टेरिया की यह एक बेसिक दवाई है इगनेसिया 200 चाचारबून करके हफते में अगर एक बार लंबे समय तक ले लिए जाए तो पेसेंट का हिस्टेरिया जड़ से ठीक हो जाएगा बशर्ते की और टाइम से इगनेसिया 200 चाचारब लगाता लिया जाए दोस्तों इसका अगला गुल्डन सिम्टम यह है कि इफेक्ट साफ ग्रीफ इन ओमेन अगर कोई ओमेन कोई चीज का तकलीफ पा रही है अपना तकलीफ किसु को बता नहीं पा रही है अपना तकलीफ अपने अंदर यंदर रहती है किसी को बता नहीं पा रही है इससे उसका साइड इफेक्ट हो गया उसका लाई परबाद हो गया तो उसको एक प्रावलम होती है बाई पुदर जो की एक छण हस्ती है एक छण रोती है तो इसको बोलते है बाई पुदर तो अ अगर कोई फिमेल पेसेंट को लगातार दुख जेद रही है और उससे इसकी परसानी हो गई है तो उसको जो है इगनिसिया 200 चाचार बूल करके हफता में अगर एक बार लिया जाए तो उसकी मेंटल्टी ठीक हो जाएगी और उसके जीवों ने बाहर आ जाएगा और उसका ज पाइस होता है कि आप जब मोशन करने गए तो आपका जो है प्रतेक मोशन पर आपका रेक्ट्रम बाहर निकल गया अंदर नहीं जाएगा और समय तो आप मोशन कर गए आप लिट्रिंग कर गए आपका रेक्ट्रम बाहर निकल गया इसमें क्या होता है अगर आप इस तूल जो बाहर निकला हुआ है रेक्टम आपको हास्त करना पड़ता है तो आप इगनिसिया 200 हफता में एक बार करके लेजी देखिए आपकी यह प्रावलम हमेसा की ते ठीक हो जाए तो दोस्तों आज मैंने आपको इगनिसिया के कुछ गोल्डिन स्विंटम बताया अगर आपको सब्सक्राइब करें तो सब्सक्राइब करें तब तक मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में नमस्कार सब्सक्राइब